तुम पहले अपना।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BANKING CHRONICLE यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। दोस्तों 1000 Puzzle Series के बारे में थोड़ा सी मैं जानकारी आप सभी को देना चाहता हूं। यहां पर जो नए स्टूडेंट्स आ रहे हैं दोस्तों, ये 1000 Puzzle Series पहले हो चुकी है। आप अगर ऐसा सोच रहे हैं कि 1000 Puzzle Series जो है ये फिर से स्टार्ट हुई है क्या, हाँ ये फिर से ही स्टार्ट हुई है, क्योंकि पहली जो सीरीज थी ऐसे ही टी शर्ट पहनकर मैं वीडियोस बनाया करता था, जिसके यहाँ यस ऑफिसर लिखा है ना, उसमें कुछ और लिखा रहता था। उसके चक्कर में वो इतने गद्दार निकले, उन्होंने ऐसा ऐसा मतलब दुनिया भर की चीज़ें की, जिस वजह से ना मेरे को पूरे सारे के सारे वीडियो डिलीट करने पड़ गए, वरना चैनल डिलीट हो जाता। ऊपर वाला माफ नहीं करेगा, जनता माफ नहीं करेगी इनको कभी, बिल्कुल भी माफ नहीं करेगी। और किए का बोलते ना, कर्म का फल मिलता है, जरूर मिलेगा, बहुत जल्दी मिलेगा। मैं तो दुआ करूंगा भगवान से जल्दी मिले इनको फल। तो हम फिर से इस सीरीज को स्टार्ट करेंगे। टाइमिंग यही रहेगा, साढ़े पांच बजे का टाइमिंग फिक्स करते हैं दोस्तों। बाकी तो डिपेंड करता है कि आप लोगों को मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ज्यादा स्टूडेंट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, तो टाइमिंग वगैरह चेंज जो भी है वो सब चीजें बाद में कर ली जाएंगी। अभी फिलहाल मैंने साढ़े पांच बजे का टाइम रखा है। आज थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि आज ही मैंने स्टार्ट करने का सोचा। हर क्लास में चार पजल होंगे, बिल्कुल बेसिक से मैं स्टार्ट करूंगा। टोटल 250 क्लासेस होंगी, 1000 पजल की ये सीरीज है। पिछली सीरीज में लाखों बच्चों को फायदा मिला है। आज भी आप सिलेक्टेड किसी स्टूडेंट से पूछेंगे जो मुझसे पढ़ते थे कि 1000 Puzzle Series कैसी थी, वो जरूर बोलेंगे जरूर देखना, जरूर देखना, बहुत जबरदस्त सीरीज थी, क्योंकि इसमें हर टाइप के पजल आपको मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ बॉक्स पजल लेकर वही वही पढ़ा रहा हूं, फ्लोर बेस्ड पजल लेकर वही वही पढ़ा रहा हूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। हर टाइप के पजल आपको यहां पर मिलेंगे, क्लर्क लेवल से लेकर पीओ लेवल तक, RRB clerk, RRB PO, SBI clerk, SBI PO, IBPS clerk, IBPS PO, R RBI assistant, IDBI फलाना ढिमका, जितने टाइप के एग्जाम होते हैं, जितने टाइप के पजल होते हैं, हर टाइप के पजल इस सीरीज में आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो इस सीरीज को जरूर देखिए, लाइव देख सको अच्छी बात है, नहीं देख पाओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बाद में रिकॉर्डिंग देख लो जब भी आपको समय मिले, लेकिन मिस नहीं करना है इसको। हफ्ते में अगर चार से पांच क्लासेस भी होती हैं तो चार से पांच क्लासेस देखिए। चार से पांच क्लासेस मतलब अप्रॉक्स सोलह से बीस पजल आप हर हफ्ते के अगर मुझसे सीख रहे हैं, उसमें जो मेरी अप्रोच है उसको सीखिएगा, क्योंकि ये अप्रोच मायने रखती है। पजल हर कोई बना लेता है। पिछली सीरीज में जो गलतियां बच्चों ने की थी वो मैं आप लोगों को बता देता हूं, ताकि इस सीरीज में ये गलतियां आप लोग ना करें, ठीक है। पिछली सीरीज में बच्चे क्या करते थे ना कि वीडियो देखते नहीं थे, क्लास देखते नहीं थे। वो क्या करते थे, बस वीडियो को पॉज करके पजल को बना लेते थे। अरे बना तो लोगे, बना तो लोगे यार, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो तो पजल तो आप बना लोगे, लेकिन मैं किस तरीके से बना रहा हूं और आप किस तरीके से बना रहे हो, इसमें जमीन आसमान का फर्क होता है। क्योंकि आप पजल शायद एक साल से बना रहे हो या दो साल से बना रहे हो, मैं 2016 से बना रहा हूं, जब मैंने बैंक की तैयारी चालू की थी तो मैं 2016 से बना रहा हूं। किसी भी काम को बोलते हैं ना, एक एक्सपीरियंस होता है, एक्सपर्टीज होती है किसी भी चीज में। तो 2016 से मैं पजल बनाते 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 आज 2023, लगभग आठ साल हो चुके हैं। आठ सालों में मैंने बहुत सारी चीजों को इंप्रूव किया है, बहुत सारी चीजों में चेंजेस लाए हैं, उन चीजों को सीखिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, पहले पजल पर चलते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते क्योंकि साढ़े छह बजे से मेरी पेड क्लास है मेंस की, तो चलते हैं आगे। इंतजार की घड़ी हुई खत्म। पहला पजल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, इसमें टाइमर भी लगा दिया जाए तो कहां है यार, स्टॉप वॉच स्टार्ट। तो ये टाइमर ऊपर चल रहा है दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं। तीन मिनट का समय आपके पास, जल्दी से बनाने की कोशिश करिए। तीन का चार हो जाए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर इस क्लास में प्री होगा या मेंस? दोस्तों ये 1000 Puzzle Series प्री के लिए है, मेंस के लिए नहीं है। सर डीआई का जो प्लेलिस्ट है आपका, प्लीज़ उसको अवेलेबल करा दीजिए। दोस्तों पुरानी प्लेलिस्ट कुछ भी अवेलेबल नहीं करवा सकता क्योंकि उसमें जो मैंने टी शर्ट पहनी थी उसमें लोगो है पिछली कंपनी का, और उस लोगो के चक्कर में ना वो दिक्कत कर रहे हैं।
दोस्तों आईओएस के लिए ऐप आ चुका है यस ऑफिसर का, यस ऑफिसर ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और YesMock ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा मॉक टेस्ट के लिए। चलिए डन के मैसेज आने स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। जिनका सॉल्व हो गया बहुत अच्छी बात है, जिनका नहीं हुआ कोई बात नहीं, तीन मिनट हो चुके हैं तो इसलिए टाइम, टाइम का बिल्कुल ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है, टाइम का बिल्कुल ध्यान रखना है, जितना टाइम है उतना ही देंगे। भले हो, हो सकता है कि ऐसा नहीं है कि तीन मिनट का ही क्वेश्चन था, हो सकता है तीन मिनट से ज़्यादा लग जाए, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जब तक मैं बनाऊंगा तब तक आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। 12 person are standing in two parallel rows and are facing each other such that in row 1 A B C D E F are standing and facing the south, while in row 2 J K L M N and O are standing and facing the north but not necessarily in the same order. तो यहां पर आपको बोला क्या गया है इसमें देख लेते हैं भाई। तो इसमें बोला गया है कि दो पैरेलल रोज है ऐसे, ठीक है, एक दो तीन चार पांच और ये छह, ठीक है। तो पहली रो में बोल रहा है A B C D E F है, ये सभी के सभी साउथ देख रहे हैं, A B C D E F, ये सभी साउथ की तरफ फेस कर रहे हैं। नीचे वाली रो में कौन कौन है, नीचे वाली रो में है J K L M N O, ये सभी के सभी नॉर्थ की तरफ फेस कर रहे हैं। अब बोल रहा है D is not standing opposite to M, D जो है वो ऑपोजिट नहीं है एम के, मतलब ऐसे आमने सामने ये लोग नहीं होने चाहिए। As many person stand to right of J as to the left of B, J के राइट में जितने लोग होंगे, J के राइट में जितने लोग होंगे, B के लेफ्ट में उतने लोग होंगे। तो B के लेफ्ट में अगर उतने लोग होंगे तो B भी इसी तरफ, क्योंकि भाई B नीचे देख रहा है ना, नीचे देख रहा है तो लेफ्ट इस तरफ होगा, मतलब कि B और J दोनों के दोनों आमने सामने होंगे। इस कंडीशन को अगर आप समझ गए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझे तो दिमाग में बैठा लो भाई। अगर J और B दोनों का डायरेक्शन ऑपोजिट है और अगर आपको बोल रहे हैं कि J के राइट में जितने लोग हैं और B के लेफ्ट में जितने लोग हैं दोनों बराबर होने चाहिए, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि B और J आमने सामने होंगे। ये की पॉइंट है, ये समझने वाली चीज है जो कि आपके दिमाग में चलनी चाहिए। आगे बोल रहे हैं the one who stand opposite to J and E are standing adjacent to each other. The one who stands opposite to J and E, the one who, the one who कहां गया, the one who stands opposite to J, J के ऑपोजिट में जो भी है, and E are standing adjacent to each other, मतलब कि इसके बगल में ई होना चाहिए, या तो लेफ्ट में या तो राइट में। अब क्या बोल रहा है, J stand second to left of the one who stand opposite to F, J stand second to left of the one who stand opposite to F, J second to left में उस बंदे से जो एफ के ऑपोजिट में बैठा हुआ है।
एफ के ऑपोजिट में जो बैठा है उसके सेकंड टू लेफ्ट में जे बैठा हुआ है। आगे क्या बोल रहा है, only two person are standing between A and the one who stands opposite to L. Only two person are standing between A, A से दो छोड़कर वो बंदा है जिसके ऑपोजिट में कौन है, एल है। यही बोल रहा है, फिर से देख लेते हैं। Only two person are standing between A and the one who stand opposite to L. जो बंदा एल के ऑपोजिट है और ए के बीच में दो लोग होने चाहिए। आगे आपको बोल रहा है A stand opposite to the one who stand to the immediate left of M. A stand opposite to the one who stand to immediate left of M. A जो है वो उस बंदे के ऑपोजिट में है जो एम के इमीडिएट लेफ्ट में होगा। ए जो है वो ऑपोजिट होगा उस बंदे के जो इमीडिएट लेफ्ट में है एम से। Only one person stand between M and N. M और एन के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक पर्सन बैठा है। आगे आपको बोल रहा है K stand third to left of the one who stand opposite to D. D के ऑपोजिट में जो भी बैठा है उसके थर्ड टू लेफ्ट में कौन होना चाहिए, के होना चाहिए। तो वन टू और ये हो गया थर्ड में के। तो ये सारी कंडीशंस हैं हमारे पास जिसको हमको यहां पर सॉल्व करना है। ठीक है, कहां से स्टार्ट कर सकते हैं थोड़ा सोचते हैं, दिमाग लगाएंगे। डी के आगे एम नहीं होना चाहिए, एफ एक छोड़कर जे, जे के आगे बी, बी के बगल में ई। ठीक है, एम से एक छोड़कर एन। ठीक है, चलिए तो यहां पर क्या करेंगे, सॉरी फॉर लेट, कोई बात नहीं भाई, लेट हो गया, मैं भी लेट हो गया था <laughs> पाँच सात मिनट, इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। इधर ध्यान दीजिए क्वेश्चन पर। तो यहां पर क्या करेंगे दोस्तों, बहुत सारी कंडीशन है। एक ये वाली कंडीशन हमको दिख रही है जिससे हम स्टार्ट कर सकते हैं, दूसरी ये वाली कंडीशन है जिससे स्टार्ट कर सकते हैं, एक ये वाली कंडीशन है, ये भी है और ये भी है। तो ज़्यादा कुछ कंडीशंस नहीं है हमारे पास, सिर्फ चार से पांच कंडीशन है जिनमें से किसी एक कंडीशन से हम स्टार्ट कर सकते हैं। अब क्या करना है, यहां पर हमको देखना है कि मैक्सिमम प्लेसेस फिल करने वाली कंडीशन और जिससे रिलेटेड कोई दूसरी कंडीशन हो, हमको सबसे पहले उसको स्टार्ट करना है। तो ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें मैक्सिमम प्लेसेस भी फिल हो रहे हों और उसी के साथ साथ हम उसमें कोई दूसरी कंडीशन को भी मर्ज कर सकते हों। तो यहां पर देखिए एम के इमीडिएट लेफ्ट के सामने ए है, मान लेते हैं कि एम यहां पर है, हमको पॉसिबिलिटी तो लेना ही है, मान लेते हैं कि एम यहां पर है, एम के इमीडिएट लेफ्ट के सामने ए यहां पर होगा, ऐसा मान लेते हैं। ठीक है, ये एम यहां पर और ए यहां पर भी रख सकते थे, एम यहां पर ए यहां पर भी रख सकते थे, एम यहां पर ए यहां पर भी रख सकते थे और एम यहां पर ए यहां पर भी रख सकते थे। बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है, लेकिन स्टार्ट तो किसी एक जगह से करना है, तो हमने एकदम एंड से स्टार्ट कर लिया, ए को रखा, ए के सामने जो भी है वो एम के इमीडिएट लेफ्ट में है। ठीक, ये कंडीशन हमारी हो गई। अब देखो एम से एक छोड़कर एन रखना है, एम से एक छोड़कर इधर एन नहीं हो सकता, तो एम से एक छोड़कर एन यहां पर हो जाएगा।
ये कंडीशन हो गई। अब ए से दो छोड़कर जो बंदा है उसके सामने एल होना चाहिए, तो ए से दो छोड़कर जो बंदा है उसके सामने एल आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, गलत हो गया, गलत हो गया। इसका मतलब क्या था, हमारी कंडीशन जो है वो गलत है। हमको क्या करना है, इसको शिफ्ट करना है। तो इसको शिफ्ट करते हैं। अब क्या करेंगे, ए को यहां पर लेते हैं। ए के सामने जो बंदा है वो एम के इमीडिएट लेफ्ट में है। अब क्या करेंगे, ए से दो छोड़कर जो बंदा है, ए से दो छोड़कर जो बंदा है उसके सामने एल आना चाहिए। अब देखो एम से एक छोड़कर एन रखना था, तो एम से एक छोड़कर एन यहां नहीं हो सकता, तो एम से एक छोड़कर एन को यहां पर रख लेंगे। ठीक, ये कंडीशन हमारी हो गई। अब इसके बाद देखिए और कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसको हम रख सकते हैं। तो यहां पर देखिए डी के सामने जो भी बंदा है उससे दो छोड़कर के होना चाहिए। तो अगर मैं डी को यहां रखता हूं तो जो सामने में है दो छोड़कर यहां पर डी नहीं हो सकता, सॉरी के नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है। इसलिए डी को यहां पर रखते हैं ताकि डी के सामने जो बंदा है उससे दो छोड़कर के यहां पर आ जाए। ठीक, ये वाली कंडीशन हो गई हमारी। इसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास और कौन सी कंडीशन है, एफ के सामने जो बंदा है उससे एक छोड़कर जे होना चाहिए, तो एफ को यहां पर रख सकते हो। एफ के सामने जो बंदा है उससे एक छोड़कर के जे यहां पर आ जाएगा। एफ के सामने जो बंदा है एक छोड़कर जे आ जाएगा यहां पर, ये देखो एफ के सामने जो बंदा है एक छोड़कर जे आ जाएगा। जे के सामने बी होना चाहिए और बी के बगल में ई होना चाहिए, तो बी के बगल में इधर ई नहीं हो सकता तो ई को यहां पर रख देंगे। तो बचा क्या ऊपर वाली कंडीशन में हमारे पास, हमारे पास बचा है ए बी सी बचा हुआ था, सी को रख देते हैं यहां पर। ठीक है, नीचे वाली कंडीशन में देखो एन के एम जे एल, तो जे के एल एम एन ओ बचा हुआ था, ओ को रख देते हैं यहां पर। अब देखो डी के सामने एम नहीं होना चाहिए, तो डी के सामने एम दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, मतलब ये कंडीशन भी हमारी हो गई, ये भी हो गई। क्या ये आंसर आपका भी आया है? जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, क्या यही आंसर आपका आया है? पजल सॉल्व करना एक आर्ट होता है दोस्तों। ये आर्ट अगर आप सीख गए ना तो पजल बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जो माथा पच्ची होती है ना, अरे अब क्या रखेंगे, अरे अब क्या करेंगे, अरे बन नहीं रहा है, अरे ये भी गलत हो गया, अरे वो भी गलत हो गया, ये सारी चीजें आपके दिमाग से निकल जाएंगी अगर आप पजल बनाना सीख गए तो, इस आर्ट को अगर सीख गए तो। बड़े शानदार एकदम मक्खन की तरह पजल सॉल्व होते हैं। और एग्जाम में भी यही चीज होती है, पैंतीस में पैंतीस नंबर आपको मिलेंगे रीजनिंग में, इस बात को याद रखिएगा। ठीक है, चलिए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आंसर सही होगा। देख लेते हैं एक बार, गलत तो नहीं है, पता चला इतना भाषण दे रहा हूं बाद में बोलेंगे गलत बना के इतना लंबा चौड़ा भाषण दे दिए sir. C A E B D F, C A E B D F बिल्कुल सही है। N K M J L O, N K M J L O बिल्कुल सही है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, तीन मिनट का समय है दोस्तों, तीन मिनट का समय है। तो अरे ये कहां से आ गया, मोर स्टॉप वॉच स्टार्ट, ये टाइमर चल रहा है ऊपर, जल्दी बनाइए।
सर रीजनिंग का बेसिक की वीडियो बना दो यूट्यूब पे। ऑफिशियल धाकर। देखिए रीजनिंग में कोई बेसिक नहीं होता है दोस्तों, आप इस चक्कर में पड़े रहोगे ना अगर, तो आप बैठे ही रह जाओगे, क्योंकि रीजनिंग में कोई बेसिक नहीं होता। अभी भी एक दो लोग कमेंट कर रहे थे इसमें बेसिक क्या है। <laughs> बेटा बेसिक कुछ नहीं होता रीजनिंग में। रीजनिंग में होता है कि एक क्वेश्चन उठाना है और आपको सॉल्व करना है बिना किसी बेसिक के। एक लॉजिक, लॉजिकल है भाई, वो लॉजिक लगाना है, दिमाग लगाना है, तार्किक शक्ति है ये। इसका कोई बेसिक नहीं होता कि पहले आपको कुछ ए बी सी डी पढ़ाएंगे तब जाके ये सॉल्व होगा, ऐसा नहीं होता है। बस क्वेश्चन देखना है और आपको सॉल्व करना है। तो टेंशन मत लीजिए कि कोई बेसिक होता होगा, कुछ नहीं होता बेसिक वेसिक, सिर्फ एक अप्रोच होती है, उस अप्रोच को आपको फॉलो करना है और क्वेश्चन को सॉल्व करना है। साइड साइड कर रहे हो यार, पूरा ही तो साइड में खड़ा हूं। कौन है हट हट कर रहा है? देखो दिमाग मत खराब करो, नहीं तो मैं अभी पूजा भट्ट पूजा भट्ट करने लग जाऊंगा फिर। पूरी आओ सर, पूरी आने का प्लान तो है वैसे फरवरी में, अब देखो कब बनता है। आईबीपीएस पीओ मेंस का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों, बधाई हो जिनका जिनका सिलेक्शन हो गया है आईबीपीएस पीओ में। मेरा रिजल्ट भी देखना है, उम्मीद तो नहीं है वैसे, क्योंकि दो सेक्शन मैंने एकदम तुक्के मारे थे। मैथ्स रीजनिंग अच्छा गया था बस।
डन का मैसेज आ रहा है। चलिए डन के बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूं सॉल्व कर लिए होंगे। चार मिनट से ज्यादा हो गया, हालांकि बीच में मैं बातचीत कर रहा था इसलिए एक मिनट एक्स्ट्रा दे दिए, कोई बात नहीं इसमें। चलो तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को, चलते हैं अगली स्लाइड पर। देखिए क्या बोल रहा है, eight player J K L M N O P R are participating in the tournament, all are playing different games like chess, hockey, cricket, badminton, athletics, football, basketball and table tennis. All of them are sitting in a row and are facing north but not necessarily in the same order. एक रो पर कुछ लोग बैठते हैं, कितने लोग? आठ लोग बैठते हैं, नॉर्थ की तरफ फेस कर रहे हैं, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, N sit third from one of the extreme end and play athletics. अब यहां पर ना बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, एक बार इधर से एन बना देते हैं, फिर एक दूसरी लाइन बनाते हैं, उसमें एक दो तीन करके यहां पर एन बनाते हैं। अरे गधों, एक ही चीज होती है दोनों, आप इधर से बनाओ चाहे इधर से बनाओ, इसको बनाकर लोग सोचते हैं कि हम सही बना रहे। अरे एक ही चीज को आप दो दो बार बना रहे हो महाराज। आप अपने पेज को पलट के देखो, जिस पेज में आप बना रहे हो ना उस पेज पे आप ये वाली लाइन को बनाइए और बनाने के बाद अपने पेज को 180 डिग्री ऐसे टर्न करिए, देखिए आपको यही वाला डायग्राम दिखेगा, बस एन उल्टा दिख रहा होगा ऊपर की तरफ, और कुछ नहीं आएगा, और कोई फर्क नहीं होता, एक ही चीज होती है, उसको दो दो बार बनाते रहते हो। तो दो बार नहीं बनाना है, एक बार बनाना है, कहीं से भी ले लो, इधर से ले लो, इधर से ले लो, क्या फर्क पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। इसको बोलते हैं पलटने वाला कंसेप्ट। अब क्या बोल रहा है, एथलेटिक्स खेलता है, यहां लिख लेते हैं भाई एथलेटिक्स। आगे आपको बोल रहा है P who play table tennis sit three places away from Q. P जो कि टेबल टेनिस खेलता है, ये तीन प्लेसेस अवे है क्यू से, तीन प्लेसेस अवे मतलब बीच में दो का गैप आएगा, क्यू से पहला प्लेस, दूसरा प्लेस और ये तीसरा प्लेस, तो बीच में दो का गैप आएगा। अब क्या बोल रहा है, Q is the only neighbour of the one who plays chess. Q is the only neighbour of the one who play chess, इसका मतलब क्या है, चेस वाले का सिर्फ और सिर्फ एक ही नेबर है जो कि है क्यू। अब एक नेबर किसका होता है भाई, इस एंड वाले का एक ही नेबर है ये, इस एंड वाले का एक ही नेबर है ये, तो मतलब डेफिनेटली हम बोल सकते हैं चेस वाला जो होगा ये एंड पे आएगा, क्योंकि एक यही बंदा है ऐसा जिसका इकलौता नेबर होता है, एंड वाले का सिर्फ एक नेबर होता है, बाकी किसी भी, इस पर्सन को देखो इसके दो नेबर हैं, इस पर्सन को देखो इसके दो नेबर हैं, लेकिन इस पर्सन का सिर्फ एक नेबर है ये, ठीक है। आगे बोल रहा है K who likes neither basketball nor football, K जिसको बास्केटबॉल ठीक है, और क्या नहीं पसंद है? नीदर बास्केटबॉल नॉर फुटबॉल, ना, ना ही फुटबॉल पसंद है। ठीक है, फुटबॉल को एफ बी लिख देते हैं। ना तो इसको बास्केटबॉल पसंद है, ना इसको फुटबॉल पसंद है के को। तो आगे क्या बोल रहा है? Sits third to right of N, ये एन के थर्ड टू राइट में बैठता है। अब ध्यान दीजिएगा, एन का थर्ड टू राइट, अगर मैं ऊपर डायरेक्शन दूंगा तो क्या हो जाएगा? पहला, दूसरा, तीसरा। यहां कोई जगह है क्या तीसरे में? नहीं है। बस मतलब हमको दूसरा डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं थी। आपको करना क्या है, आपको सारे डायरेक्शन नीचे की तरफ ले लेने और नीचे नॉर्थ मान लेना है, क्योंकि क्वेश्चन में आपको कहीं पर बोला है क्या कि नॉर्थ ऊपर की तरफ होगा? कहीं लिखा था क्या ऐसा कि नॉर्थ ऊपर की तरफ ही लेना है, वरना आपका आंसर गलत मान लिया जाएगा, आपको भगा दिया जाएगा, आपको फेल कर दिया जाएगा। ऐसा लिखा था क्या? नहीं। तो आप नीचे नॉर्थ मान लो ना, क्या फर्क पड़ता है, नीचे का डायरेक्शन दे दो, सारे डायरेक्शन नीचे की तरफ मान लो आप, ऐसे नीचे नॉर्थ है, हमारी मर्जी भाई, हम चाहे नीचे नॉर्थ माने चाहे ऊपर नॉर्थ माने, हमारी मर्जी। तो अब क्या बोला इस लाइन को फिर से देखो, K who likes neither basketball nor football sit third to right of N. तो एन के थर्ड टू राइट में मतलब पहला, दूसरा, तीसरा, यहां पर हो गया के। वैसे तो यार ये शुरुआत ही थी क्वेश्चन की, आप चाहते तो इसको चेंज करके यहां रख देते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी इसमें, ठीक है, चाहो तो वैसा कर सकते हो। बट कभी कभार होता ही है ना कि जब हम मेंस के क्वेश्चन बना रहे होते हैं, बड़े बड़े क्वेश्चन बना रहे होते हैं, उसमें अचानक से बीच क्वेश्चन में आपको समझ में आता है अरे डायरेक्शन गलत हो गया, तो क्या करना है, सिर्फ डायरेक्शन को पलट देना है और कुछ नहीं करना है, आंसर आपका बिल्कुल सही आएगा। तो यहां पर हो गया के। अब क्या बोल रहा है आगे देख लेते हैं। यहां पर O who plays chess sits at the extreme right end of the row. अब देखो अगर सारा का सारा रो मैंने नीचे फेस करा दिया तो एक्सट्रीम राइट एंड कौन सा होगा, ये वाला होगा। भाई अगर ऐसे मैं देख रहा हूं नीचे की तरफ तो राइट तो इस तरफ होगा ना, तो एक्सट्रीम राइट एंड पे मतलब यहां पर कौन आ जाएगा, O who plays chess sits at the extreme right end of the row, O chess यहां पर आ जाएगा। और क्या बोला है, ओ चेस, चेस का जो इमीडिएट नेबर है क्यू है, मतलब क्यू यहां पर आ जाएगा, तो ये कंडीशन हो गई हमारी। क्यू से देखो दो छोड़कर पी है, तो देखो क्यू से दो छोड़कर पी यहां पर आ जाएगा, ठीक है। पी क्या खेलता है, टेबल टेनिस खेलता है, तो यहां पर लिख देते हैं टीटी, ये टीटी खेल रहा है, ये कंडीशन भी हो गई हमारी, ठीक है। इतना यहां पर ऐसे रहने देते हैं, आगे देखते हैं। And M is the only neighbour of L, M जो है वो ओनली नेबर है एल का। मैंने क्या बताया था, ओनली नेबर सिर्फ एंड वाले पर्सन का होता है। तो अगर एम ओनली नेबर है एल का, मतलब एल एंड पे होगा और एम उसके बगल में आ जाएगा, तो एक ही नाम बचा है आपके पास। तो देख लेते हैं भाई कौन सा नाम बच गया, जे बचा हुआ है, जे को रख देते हैं यहां पर। सारा कुछ आ चुका है, सिर्फ और सिर्फ अब हमको इसके स्पोर्ट्स का नाम सेट करना है, बाकी चीजें सेट हो चुकी है, ठीक है। आगे देखते हैं। The one who plays basketball sit immediate next to the one who plays badminton. Basketball वाला जो है वो बैडमिंटन वाले के इमीडिएट नेबर में है, मतलब या तो लेफ्ट में या तो राइट में होना चाहिए। फिर बोल रहे हैं the person who plays cricket sits exactly between J and the one who plays hockey. J और हॉकी जो भी खेलता है इसके एग्जैक्ट मिडिल में कौन बैठा हुआ है? The person who plays cricket. जो क्रिकेट खेलता है वो इनके एग्जैक्ट मिडिल में बैठा है। एग्जैक्ट मिडिल मतलब कि बीच में एक एक का गैप भी हो सकता है, दो दो का गैप भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एग्जैक्ट बीच में होना चाहिए। तो कंडीशन को बाद में देखेंगे, आगे और बढ़ते हैं। The person who plays basketball does not sit at the extreme end. Basketball वाला जो है ये एक्सट्रीम एंड पे नहीं बैठता, एंड लिख के क्रॉस कर देते हैं। फिर क्या बोल रहे हैं यहां पर? The person who plays football sit second to right of the one who plays athletics. तो इसके सेकंड टू राइट में कौन बैठा हुआ है? जो बंदा फुटबॉल खेलता है, मतलब यहां पर आ जाएगा फुटबॉल, ठीक। अब क्या बच गया भाई हमारे पास? अब बस ये दो कंडीशंस है, इसको देख लेते हैं। तो भाई देखो, जे से हॉकी के एग्जैक्ट बीच में क्रिकेट आना चाहिए। तो जे से अगर मैं हॉकी को यहां रखता हूं तो एग्जैक्ट बीच में क्रिकेट यहां पर आ जाएगा, ठीक है। जे से अगर मैं हॉकी को यहां पर रखता हूं तो इन दोनों के एग्जैक्ट बीच में यहां पर क्रिकेट आ जाएगा। और आपको पता है कि बास्केटबॉल एंड पे नहीं है तो बास्केटबॉल यहां पर आ जाएगा। और इसका नेबर कौन होना चाहिए था? बैडमिंटन होना चाहिए था, तो बैडमिंटन यहां पर आ जाएगा। हो गया क्वेश्चन सॉल्व, सही है? एक बार जल्दी चेक करके बताओ। देखो एक एक पॉसिबिलिटी में मैं क्वेश्चन बनाता हूं। बहुत लोग, बहुत सारे टीचर्स ना मजाक उड़ाते हैं कि फर्जी है, ये करता है, वो करता है। भाई उनसे बनता नहीं है तो क्या कर सकते हैं, इसमें मेरी गलती है क्या? थोड़ा सा अच्छा पढ़ लिए रहते, बैंक बैंक का <laughs> एग्जाम की तैयारी किए रहते, बैंक में नौकरी लिए रहते मेरे जैसे, तो शायद वो भी सिंगल पॉसिबिलिटी में बना लिए रहते। तो भाई मेरे से बन जाता है क्योंकि मैंने मेहनत की है, मैंने सीखा है, मैंने नौकरी ली है बैंक में, उसके बाद में पढ़ाना चालू किया था, तो बन जाता है यार, एक में बनता है अगर आप मेहनत करो तो। अगर आपका दिमाग अच्छा है, दिमाग तेज है तो डेफिनेटली बनेगा आपसे। दिमाग तेज नहीं है तो नहीं बनेगा, फिर दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच बनाना पड़ेगा, फिर कुछ नहीं कर सकते उसमें, ठीक है। आंसर चेक करते हैं, आंसर सही है कि नहीं यार? सही है, चलो ठीक है, आंसर चेक करते हैं। अच्छा आंसर ना उल्टा दिख रहा होगा, अभी कुछ लोग सोच रहे होंगे सर आंसर तो गलत है। आंसर गलत नहीं है, आंसर सही है, आंसर उल्टा दिख रहा है सिर्फ। उल्टा क्यों दिख रहा है? क्योंकि जो आंसर अभी हम देखेंगे उसमें नॉर्थ ऊपर की तरफ लिया है और हमने नॉर्थ नीचे की तरफ लिया है, तो हमको सिर्फ उल्टा दिखेगा और कुछ नहीं, बाकी आंसर पूरा सही है। चेक करते हैं, देखो यहां से पढ़ना चालू करो। O Q K J P N M L, O Q K J P N M L, बिल्कुल सही है। Chess hockey cricket football, chess hockey cricket football, table tennis athletics basketball badminton, table tennis athletics basketball badminton, बिल्कुल सही है। आप चाहो तो इसके जो क्वेश्चंस होते हैं ना उनको चेक करके देख लेना, आंसर बिल्कुल सही आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, क्योंकि हमने सिर्फ डायरेक्शन चेंज किया है और कुछ नहीं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन जल्दी से बनाइए दोस्तों, समय बीता जा रहा है, मेरी पेड क्लास का समय हो रहा है, मेरे पास सिर्फ 20 मिनट है, तो ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट यहां पर बनाइए इस क्वेश्चन को। दो मिनट का समय है, दो नहीं तीन मिनट का समय है, जल्दी बनाओ।
चलिए दोस्तों, डन के मैसेज आ रहे हैं। ऐप पे नहीं चलेगी क्या ये सीरीज? मनमीत जी ऐप पे चलेगी, जो पेड क्लासेस हैं उस पर अभी पजल की सीरीज स्टार्ट नहीं हुई है। पजल की सीरीज उस पर स्टार्ट हो रही है लगभग पाँच फरवरी के आसपास, और वो बेसिक रहेगा, मतलब उसमें बिल्कुल एकदम आराम आराम से समझाऊंगा। यहाँ जैसे मैं थोड़ा फास्ट फास्ट कर रहा हूँ, तो अगर आप बिल्कुल नए हो, अभी आपको चीज़ें नहीं आती हैं, तो आप यस ऑफिसर का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। कोड है A L one zero discount के लिए। आप इंडिविजुअल मेरा सब्सक्रिप्शन अगर सिर्फ मेरी क्लासेस लेना चाहते हैं तो A L three zero use कर लेना, अभी डिस्काउंट चल रहा है तीस परसेंट का। लेकिन अगर आप पूरा बैंकिंग का कंप्लीट सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो ए एल वन जीरो लगा लेना, उसमें आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और सारे टीचर्स की क्लासेस आप देख सकते हैं। पाँच या छः तारीख के आसपास पजल का सीरीज चालू होने वाला है। अभी बेसिक फाउंडेशन कोर्स चल रहा है, बाकी मिसलेनियस टॉपिक का। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। डन के मैसेज आ रहे हैं क्योंकि इसमें yes officer dot com app भी डाउनलोड कर सकते हो आप यस ऑफिसर का।
तो there are eight people L M N O P Q R and S sitting around a circular table. यहां आ गया थ्रेड मेथड। तो जो पह-, पहली क्लास होगी ना 5 तारीख को, उस दिन मैं बेसिक सिखाऊंगा थ्रेड मेथड का। अभी मैं बेसिक नहीं सिखाऊंगा, अभी मैं डायरेक्ट सॉल्व करना चालू करूंगा। सिर्फ मैं इतना बेसिक बता देता हूं कि भाई एक सर्कल है ये, ठीक है, ये सर्कल है। अगर इस सर्कल को मैं तोड़ दूं, एक जगह से ऐसे काट दूं, तो ये सर्कल को मैं ऐसे ओपन कर सकता हूं और ऐसे करके एक स्ट्रेट लाइन बना सकता हूं। तो बस हमको क्या करना होता है, थ-, थ्रेड मेथड का यूज करना होता है। और थ्रेड मेथड में आप स्ट्रेट लाइन पे एक सर्कुलर अरेंजमेंट को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या बोल रहा है, there are 8 people L M N O P Q R and S sitting around a circular table, 4 people are facing inside and 4 people are facing outside. 4 अंदर देख रहे हैं, 4 बाहर देख रहे हैं। No more than 2 person are sitting adjacent to each other are facing the same direction. No more than 2 मतलब 2 से ज्यादा लोग सेम डायरेक्शन फेस नहीं करने चाहिए। अगर 2 ऊपर देख रहे हैं तो एक बंदा नीचे ही देखेगा, मतलब 2 अंदर देख रहे हैं तो एक बंदा बाहर ही देखेगा फिर डेफिनेटली। तो यहां पर 8 बंदे बना लेते हैं हम सबसे पहले, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ध्यान से देखते जाइएगा, जिनको थ्रेड नहीं आता टेंशन वाली बात नहीं है, थ्रेड मेथड की भी क्लासेस मैं लूंगा, यहाँ यूट्यूब पे भी होंगी फ्री क्लासेस, तो ये जरूरी नहीं है कि आप पेड लोगे तो ही सीखोगे, ऐसा कुछ नहीं है भैया, चैनल सब्सक्राइब कर लेना बस। Q is sitting second to right of S, Q जो है वो सेकंड टू राइट में है एस से, एस के सेकंड टू राइट में बैठा है Q। Both the people sitting between Q and L face the opposite direction. Both the people sitting between Q and L, Q और L के बीच में जो दो लोग बैठे हैं ये दोनों के दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन फेस करते हैं। इसका मतलब अगर ये ऊपर देख रहा है तो ये नीचे देखेगा, अगर ये ऊपर देख रहा है तो ये नीचे देखेगा, ठीक। फिर क्या बोल रहा है, only one person is sitting between P and Q, P और Q के बीच में सिर्फ एक पर्सन है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, Q से एक छोड़कर S है तो डेफिनेटली बोल सकते हैं Q से एक छोड़कर जो P होगा वो इसी साइड होगा। भाई Q से एक छोड़कर P रखना था ना, तो Q से एक छोड़कर P इसकी गोदी में थोड़ी बैठा दोगे, उसके ऊपर थोड़ी बैठा दोगे भाई, दब पतला दुबला हुआ दब दुआग मर जाएगा, तो इस तरफ बैठाओ उसको Q से एक छोड़कर P को, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आगे क्या बोल रहा है यहां पर, और क्या बोल रहा है, between P and Q and P is facing inside, ये P जो है ये इनसाइड फेस कर रहा है, अंदर की तरफ फेस कर रहा है। आगे आपको बोल रहा है M sit second to, M sit third to left of R, M जो है वो थर्ड टू लेफ्ट में है आर से, M जो है वो आर से थर्ड टू लेफ्ट में है, and both of them are facing the same direction, ये दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन फेस करते हैं, तो यहां ऐसे लिख लेते हैं सेम, ठीक। आगे क्या बोल रहा है, N is sitting second to right of O, N जो है वो सेकंड टू राइट में बैठा हुआ है O से, ऐसा राइट की तरफ में बैठा हुआ है, and is facing the same direction as O, और ये O के जैसा ही डायरेक्शन फेस कर रहा है। तो भाई अगर ये O ऊपर देख रहा है तो N भी ऊपर देखेगा। भाई ऊपर क्यों, क्योंकि देखो राइट बोल रहे हैं तो इधर देख रहा होगा तभी तो राइट इस तरफ हुआ ना, तो O के राइट में ये N, दोनों का डायरेक्शन सेम होना चाहिए। फिर क्या बोल रहा है, R and P are the immediate neighbour of O, R और P जो है वो O के इमीडिएट नेबर है, मतलब O के अगल बगल में R और P होने चाहिए।
एक साइड आर होगा, एक साइड पी होगा, किस साइड कौन होगा ये हमको नहीं पता। M is the immediate neighbour of both S and Q. M is the immediate neighbour of S and Q, तो एस और क्यू का इमीडिएट नेबर कौन है? एम है, मतलब बीच में होगा एम, एस और क्यू उसके अगल बगल में होंगे। अब दोस्तों यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है? इंपॉर्टेंट चीज है कि किस कंडीशन से आपको स्टार्ट करना है और कहां बैठाना है। तो थ्रेड मेथड की ये खास बात होती है कि आप जहां से भी स्टार्ट करें, घर की खेती है भाई, जहां आप चाहो वहां पौधा लगा सकते हो, यहां लगा दो, यहां लगा दो, यहां लगा दो, यहां लगा दो, यहां कहीं भी लगा दो, आपकी मर्जी। और हमेशा उस कंडीशन से स्टार्ट करना चाहिए जिसमें एरो दिया हो, मतलब डायरेक्शन दिया हो। ये ये सब जो कंडीशन है ना, एक दो तीन, इनमें से किसी एक से स्टार्ट करना है। तो मैं स्टार्ट करूंगा इससे। क्यों इससे स्टार्ट करूंगा? क्योंकि एस और क्यू के बीच में हमको पता है कि एम है, तो ये वाली कंडीशन से स्टार्ट करना ज्यादा सही रहेगा। चलिए चालू करते हैं, कहीं पर भी रख लेते हैं, तो मैं रख लेता हूं एस को यहां पर, ठीक है। तो एस को मैंने रख लिया यहां पर, डायरेक्शन मैंने दे दिया ऊपर। आप चाहो तो नीचे भी डायरेक्शन दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। एस के सेकंड टू राइट में क्यू है, एस के सेकंड टू राइट में क्यू है, क्यू से एक छोड़कर पी है, क्यू से एक छोड़कर पी है। पी इनसाइड देखता है, लेकिन इनसाइड ऊपर है कि नीचे हमको अभी नहीं पता, इसलिए अभी सेट नहीं करेंगे, इसको छोड़ देते हैं। अब क्या बोल रहा है भाई यहां पर देखो, क्यू और एम, क्यू और एस के बीच में एम है, तो क्यू और एस के बीच में एम यहां पर आ जाएगा, ठीक है। और क्या बचा है हमारे पास? अब देखो आर ओ पी होना चाहिए, आर ओ पी हो सकता है क्या? नहीं, क्योंकि यहां तो क्यू आ गया है, तो डेफिनेटली हम ये बोल सकते हैं, ये देखो आर, आर के बगल में ओ और ओ के बगल में पी, ये हो सकता था, बिल्कुल सही है, ये कंडीशन हो गई। अब देखो ओ से एक छोड़कर एन रखना है, ओ से एक छोड़कर एन रखना है और दोनों का डायरेक्शन सेम होना चाहिए। इसको या फिर रहने देते हैं, इसको पहले सेट करते हैं। एम से दो छोड़कर आर रखना है, डायरेक्शन वगैरह भूल जाओ अभी। एम से दो छोड़कर आर रखना है, एम से एक दो छोड़कर आर यहां पर दिख रहा है ना, एम से एक दो छोड़कर आर दिख रहा है ना, बिल्कुल। अब डायरेक्शन देखो, आर से लेफ्ट की तरफ में एम होना चाहिए, तो आर से लेफ्ट की तरफ में एम कब होगा? जब ये नीचे देखेगा, ऐसे नीचे देखेगा तब तो लेफ्ट इस तरफ होगा। तो ये देखो, ये आर से लेफ्ट में एम दिख रहा है, दोनों का डायरेक्शन सेम है, मतलब अगर ये नीचे देख रहा है तो ये भी नीचे देखेगा, ठीक। अब देखो क्यू से दो छोड़कर एल रखना था, ये इसको देखो, क्यू से दो छोड़कर एल रखना था, क्यू से एक दो छोड़कर यहां एल नहीं आ सकता, तो क्यू से एक दो छोड़कर यहां पर एल आ जाएगा। आपको पता है क्यू और एल के बीच के दोनों ऑपोजिट देख रहे हैं, तो इन दोनों के बीच वाले देखो, ये दोनों ऑपोजिट देख रहे हैं, एक ऊपर एक नीचे, बिल्कुल सही है कंडीशन, हो गई ये कंडीशन। अब देखो ओ और एक छोड़कर एन रखना था, तो देखो ओ से इस तरफ जाओगे तो एक छोड़कर एन नहीं हो पाए, भाई सर्कल है ना, घूम सकते हो ऐसे बार बार, क्योंकि ये सर्कल है, तो इधर से ऐसे घूम के इधर आ सकते हो आप, ठीक है। कंफ्यूज मत होना इसमें कि सर इधर से कैसे जा रहे हो आप ऐसे घूम के, भाई सर्कल है ये, आप ऐसे घूम सकते हो इधर। तो ओ से इधर आओगे तो एक छोड़कर यहां पर नहीं हो सकता एन, पॉसिबल नहीं है, तो ओ से एक छोड़कर एन हो जाएगा यहाँ पर। अब डायरेक्शन की बात करते हैं, अब हम सिर्फ डायरेक्शन की बात करते हैं, तो ये कंडीशन हो गई, इसमें कोई डायरेक्शन नहीं है, ये कंडीशन हो गई, इसमें कोई डायरेक्शन नहीं है, इसमें जो ऑपोजिट बोला था ये डायरेक्शन हमने सेट कर दिया है, ठीक है। एस के राइट में क्यू था, ये भी हमने डायरेक्शन सेट कर दिया है, इसकी भी जरूरत नहीं है। एम और आर दोनों का डायरेक्शन सेम होना चाहिए, तो एम और आर दोनों का डायरेक्शन सेम है बिल्कुल, तो ये कंडीशन भी हमारी हो गई, इसको भी काट देते हैं। क्या बच गया अब हमारे पास, ओ के राइट में एन होना चाहिए था, ओ के राइट में, तो ओ के राइट में देखो, ओ के राइट में एन कब होगा, ओ अगर ऐसे नीचे देखेगा तभी राइट इस तरफ होगा, नीचे दिखा दो, ओ और एन दोनों का डायरेक्शन सेम है, मतलब एन भी नीचे देखेगा। अब आपको बोला क्या गया था, आपको यह बोला गया था कि दो से ज्यादा बंदे सेम डायरेक्शन नहीं फेस करते। अगर मैं इसको नीचे दिखा दूंगा तो तीन बंदे सेम डायरेक्शन हो जाएंगे, गलत हो जाएगा, इसलिए इसको ऊपर फेस करा दो। फिर से यहां पर देखो, दो बंदे नीचे देख रहे हैं, अगर मैं इसको नीचे फेस करा दूंगा तो तीन साथ हो जाएंगे सेम वाले, गलत हो जाएगा, इसको भी ऊपर फेस करा दो। अब क्या बचा, सिर्फ एल बचा हुआ है, तो एल का, अच्छा आपको बोला था ना चार इनसाइड चार आउटसाइड, तो एक दो तीन चार, चार लोग नीचे देख रहे हैं तो ये ऊपर देखेगा, चार नीचे चार ऊपर हो गया। अब इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि भैया इनसाइड कौन देख रहा है और आउटसाइड कौन देख रहा है, तो एक की पॉइंट हमको पजल में उसने खुद ही बता दिया था कि आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ मैं बता दिया हूं कि भाई पी जो है वो इनसाइड फेस कर रहा है। तो अब देख लो पी ऊपर फेस कर रहा है, मतलब ऊपर इनसाइड है और नीचे आउटसाइड है। हो गया क्वेश्चन सॉल्व। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अब ये जो है दोस्तों ये पूरा सर्कल ही है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना कि सर ये तो आपने लीनियर में बना दिया, सर्कुलर में कैसा होगा। आप कहीं से भी चेक करो सर्कल ही बनेगा। चेक करते हैं R L S M Q N P O, R L S M Q N P O देखते हैं, R L S M Q N P O, ये एस है ना, R L S M Q N P O. अब एक चीज और देख लेते हैं कि इनसाइड कौन कौन देख रहा है। इनसाइड देखो इसमें कौन देख रहा है, क्यू पी एल और एस। क्यू पी एल एस ये सभी इनसाइड देख रहे हैं, अपने आंसर में देखते हैं। इनसाइड क्यू पी एल और एस ये सब इनसाइड देख रहे हैं, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, समय बिल्कुल नहीं, अभी छह उन्नीस हुआ है, अभी ग्यारह मिनट है अपने पास, तो फटाफट जल्दी से बनाने की कोशिश करिए, एक दो मिनट लेट हो जाएगी क्लास पेड वाली, कोई दिक्कत नहीं है भाई, पेड वाले जितने स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर थोड़ा सा दोस्तों सब्र रखिएगा। वैसे ही आज पहली क्लास मैंने स्टार्ट की है यहाँ पर, एक मिनट रुक जाओ बस, कहाँ गया टाइमर, टाइमर, अबे ये थोड़ी ना है। चलो स्टार्ट करो जल्दी से, दो, दो मिनट का समय है आपके पास, दो से तीन मिनट का, फटाफट बनाने की कोशिश करिए। एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज सब चीजें बताऊंगा दोस्तों धीरे धीरे, एकदम पहली ही क्लास में सब कुछ बता दूंगा तो कंफ्यूज हो जाओगे।
चलिए दोस्तों डन के मैसेज आ रहे हैं। सर जिस प्लेटफॉर्म पे थे उसी से पढ़ता था। अच्छा। <laughs> नहीं मत पढ़ो वहां से यार, जिसने हमें धोखा दिया आप उससे क्यों पढ़ रहे हो यार। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। कुछ लोगों के डन के मैसेज आ गए हैं, कुछ लोगों ने सॉल्व कर लिया। काफी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर जो नए होंगे उनको लग रहा होगा इतनी जल्दी इतनी जल्दी होता है दोस्तों, समय लगता है लेकिन होने लग जाएगा आपसे भी। बस रेगुलर रहिएगा क्लासेस में, डेली क्लासेस देखिएगा, फ्री हो पेड हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, रेगुलरिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्या बोल रहा है, in a company meeting there are eight employees named J K L M N O P and Q who hold different position. सबके अलग अलग पोजीशन दिए हुए हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पोजीशंस को सेट करते हैं। तो यहाँ पर जो भी पोजीशंस दिए हुए हैं आपको क्या बोल रहा है, इन द सेम ऑर्डर. अगर सेम ऑर्डर में सारी पोजीशंस दी हैं तो हम लाइन से पूरी पोजीशंस को नोट कर देते हैं। सबसे पहले कौन है, सबसे पहले है एमडी, ठीक है। फिर एमडी के बाद क्या है, ईडी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। उसके बाद क्या है, चीफ जनरल मैनेजर। उसके बाद क्या है, जनरल मैनेजर। फिर क्या है, असिस्टेंट जनरल मैनेजर। फिर क्या है, डिविजनल मैनेजर। फिर है मार्केटिंग ऑफिसर। फिर है क्लर्क। तो कितने लोग हो गए यहां पर, आठ हो गए क्या, तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है। तो आठ लोग हो गए। यहां बना देते हैं ऐसे अरेंजमेंट। अब देखिए कंडीशन को नोट करते हैं सबसे पहले। तो बोल क्या रहा है यहां पर, Q is not the most junior person. Q जो है वो मोस्ट जूनियर नहीं है, मतलब यहां पर Q नहीं आना चाहिए। P is just one position senior to O. P जो है वो जस्ट सीनियर है O से एक पोजीशन, तो एक पोजीशन मतलब जस्ट ऊपर हो गया।
M is not junior to K, M जो है वो के से जूनियर नहीं है। अगर के से जूनियर नहीं है मतलब सीनियर होगा, तो एम जो होगा वो सीनियर होगा, यानी ऊपर की तरफ होगा के से। फिर क्या बोल रहा है, J is neither general manager nor managing director. J जो है वो ना तो जनरल मैनेजर है ना ही मैनेजिंग डायरेक्टर है। फिर क्या बोला है, L is the executive director, L जो है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है। फिर उसके बाद बोल रहा है K is senior to divisional manager, K जो है वो डिविजनल मैनेजर के ऊपर होना चाहिए, मतलब हम बोल सकते हैं कि के जो होगा वो इस जगह पे आ सकता है, इस जगह पे आ सकता है, इस जगह पे आ सकता है, या फिर इस जगह पे आ सकता है। यहां नहीं आ सकता क्योंकि के के ऊपर एम भी रखना है, तो यहां नहीं आ सकता। तो ये तीन जगह दिख रही है हमको के के लिए। अब तीन दिख रही है तो तीन मत बनाने लग जाना गधों की तरह, यहां भी के रख दिए, यहां भी के रख दिए, यहां भी के रख दिए, ये सब नहीं करना है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, but junior to managing director, but junior to managing director, ये पढ़ा ही नहीं था मैं। बोला K senior to divisional manager, divisional manager से ऊपर है, लेकिन क्या बोल रहा है, मैनेजिंग डायरेक्टर से नीचे है, तो मैनेजिंग डायरेक्टर से नीचे मतलब यही तीन जगह है, ठीक है, सही था। N is senior to only three person, N जो है वो सिर्फ तीन लोगों से सीनियर है, एक दो तीन, यहां हो जाएगा एन। अब क्या बोल रहा है, Q is junior to N, Q जो है वो एन से जूनियर है, मतलब एन से नीचे की तरफ होना चाहिए क्यू, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो अब यहां पर क्या करेंगे, यहां पर यूज करेंगे मिनिमम पॉसिबिलिटी। मिनिमम पॉसिबिलिटी जिनको आता है, जो पुराने स्टूडेंट उनको पता होगा, जिनको नहीं पता उनको बता देता हूं। अगर आपके पास दो पॉसिबिलिटी बच रही है ना के की, ये वाली दो जगह, तो आप कहीं भी रैंडमली ऐसे मत ले लेना कि के को यहां ले लेते हैं, ऐसा नहीं करना है। एक साइड से ऐसे देखना स्टार्ट करो, पहले क्या आ रहा है। ऐसे अगर आप स्टार्ट करते हो, पहले ये आ रहा है। अब कुछ लोग बोलेंगे सर मैं तो नीचे से स्टार्ट किया था तो पहले ये आ रहा था, तो भाई नीचे से स्टार्ट करोगे तो ज्यादा दूर है ना, एक दो तीन चार पांचवें पोजीशन पे आ रहा है। जब आप ऊपर से स्टार्ट कर रहे हो तो क्या हो रहा है कि पहले दूसरे तीसरे पोजीशन पे आ रहा है। तो मिनिमम पॉसिबिलिटी का मतलब क्या है भाई, जो कम से कम जगह ले रहा है, कम से कम मतलब जल्दी से जल्दी आ जा रहा है, तो ये वाले के को पहले लेंगे और चेक करेंगे। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये सही होगा, ये कोई ट्रिक नहीं है, ये अप्रोच है, बनाने का एक तरीका है जो आपको हमेशा फॉलो करना है, चाहे सही हो चाहे गलत हो। तो इस के को पहले लेके चेक करेंगे, ठीक है। चलो देख लेते हैं भाई ये के सही होता है कि नहीं। अगर मैं के को यहां पर लेता हूं तो क्या हो जाएगा, के के ऊपर एम रखना है, के के ऊपर एम यहां पर आ जाएगा, ठीक। उसके बाद देखो दोस्तों, हमको पता है कि ओ के ऊपर पी रखना है, तो यहां पर रख सकते हो क्या, नहीं रख सकते। अगर ओ और पी को यहां पर रख दोगे ऐसा, तो एन के नीचे क्यू यहां पर आ जाएगा जो कि गलत हो जाएगा। तो पी और ओ को यहां नहीं रख सकते, इसलिए पी और ओ को यहां पर रख देते हैं ताकि एन के नीचे क्यू यहां पर आ सके। अब बचा क्या था, जे बचा था, जे को यहां रखोगे तो गलत हो जाएगा, मतलब कंडीशन गलत हो गई, यानी मिनिमम पॉसिबिलिटी हमारी गलत हो गई। हमको ये वाला के रखना था, हमारा आंसर सही हो जाता। तो रख देते हैं भाई, जो पहले से था एल और एन, ये तो पहले से सेट था। अब के को रख देते हैं यहां पर, ठीक है, फिर से वही पी और ओ वाली कंडीशन का वही बात है वही कि अगर मैं पी और ओ को यहां रखूंगा तो एन के नीचे क्यू यहां रखना पड़ जाएगा जो कि गलत हो जाएगा, इसलिए मैं ओ और पी को यहां रख देता हूं ताकि क्यू आ जाए यहां पर। अब देखो जे अगर यहां नहीं आ सकता तो जे यहां पर आ जाएगा और के के ऊपर एम जो चाहिए था वो यहां पर आ जाएगा। क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। ये वाला गलत था। ठीक, चार क्वेश्चन डन। सब्सक्राइब कर दो भैया, आज ही हो जाने चाहिए सात लाख, छह लाख निन्यानवे हज़ार तो हो चुके हैं, आज रात बारह बजे तक सात लाख हो जाने चाहिए। शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ, और मिलेंगे फिर कल की क्लास में। 1000 Puzzle Series की एक नई शुरुआत है दोस्तों, जिसमें बिल्कुल आप ये मान के चलिए कि पजल में प्रो बन जाओगे आप। ज़बरदस्त तरीके से ये क्लासेस चलेंगी, बस डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितनी रेगुलरिटी को मेंटेन कर रहे हैं। मेरी रेगुलरिटी पर मत जाइएगा कि सर आप रेगुलर नहीं हो। भाई मैं हफ्ते में चार क्लास भी लूँ, लेकिन आपको रेगुलर रहना है, आपसे कोई क्लास मिस नहीं होनी चाहिए। भले मैं हफ्ते में चार ही लूँ क्लास, चार भी बहुत होती है, चार मतलब महीने की सोलह क्लास हो गई, सोलह मतलब सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ पजल एक महीने में अगर मैं करवा रहा हूँ तो बाकी मेहनत आपको करना है, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, तो अब कुछ ज़रूरी चीज़ें आप लोगों को बता देता हूँ जाने से पहले। आंसर आप लोग पहले चेक कर लो, M L J K N Q P O, M L J K N Q P O बिल्कुल सही है। तो कुछ ज़रूरी बातें, एक तो आप ये Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे अभी तुरंत सर्च कीजिए at the rate bankers one zero, B A N K E R S one zero, ठीक है, तुरंत ज्वाइन कर, कर लो इसको, Telegram Channel को, सारे लिंक वगैरह सब यहां पर मिलते रहेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, Yes Officer का आप ऐप डाउनलोड कर लो अगर आप पेड क्लासेस देखना चाहते हो तो, अगर आप पेड कोर्सेस लेना चाहते हो तो Yes Officer सर्च कर लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए, या फिर Yesofficer डॉट कॉम पर चले जाइए। डिस्काउंट कोड अगर सिर्फ मेरी क्लासेस लेनी है तो ए एल थ्री जीरो लगा लेना, ठीक है, ए एल वन जीरो भी लगा सकते हो अगर थ्री जीरो काम नहीं कर रहा है तो। और अगर पूरा कंप्लीट सब्सक्रिप्शन लेना है सारे टीचर्स का, पूरे BANKING Exams का, तो ए एल वन जीरो लगा लेना, ठीक है। ये दो कोड हैं जो आप यूज कर सकते हैं इसमें डिस्काउंट के लिए। मॉक टेस्ट लेना है तो यस मॉक डॉट कॉम या फिर यस मॉक वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं मॉक टेस्ट के लिए। बेस्ट मॉक टेस्ट आप लोगों को मिल जाएंगे, वो भी सिर्फ पाँच सौ रुपये के आसपास। डिस्काउंट कोड है वाई ओ सिक्सटी और टू हंड्रेड, ये दो कोड हैं, इसको आप लगा सकते हैं जो अभी वैलिड हैं फिलहाल, बाद में चेंज हो जाएंगे तो ये सब कोड भी लग जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपको प्रैक्टिस करने के लिए मटेरियल नहीं मिल रहा है, अगर आप सोच रहे हो कि बुक खरीद लें या क्या कर लें क्या कर लें, तो दोस्तों एक वेबसाइट बता रहा हूं, अनलिमिटेड प्रैक्टिस पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगे इसमें, टारगेट बैच डॉट इन। चार हजार से ज्यादा पजल आपको इसमें मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए, एक हजार के अप्रॉक्स डीआई मिल जाएगा। जो प्रैक्टिस सेट होते हैं पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन के, ऐसे कम से कम तीन सौ चार सौ रीजनिंग के, तीन सौ चार सौ मैथ्स के और तीन सौ चार सौ इंग्लिश के सेट मिल जाएंगे आपको प्रैक्टिस करने के। हर टॉपिक के आपको कम से कम सात सौ आठ सौ हजार क्वेश्चंस मिल जाएंगे टारगेट बैच डॉट इन पर। इसको आप विजिट कर सकते हो। इस पे भी आप डिस्काउंट के लिए ए एल फोर जीरो ये यूज कर लेना, तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
चालीस परसेंट, पचास परसेंट जो भी है। खत्म करते हैं। Thank you, bye, all the best. Channel को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। अस्सी परसेंट डिस्काउंट दे दो, कैसे कर दे रहे हो यार, बच्चे की जान लोगे क्या? अठारह परसेंट तो जीएसटी देता है यार, अस्सी परसेंट डिस्काउंट देंगे, अठारह परसेंट जीएसटी देंगे तो बचेगा क्या? बाबा जी ठुल्लू कैसे कर दे रहे हो?